Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज के सेशन की बात करूँ तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, linear seating arrangement, ठीक है, वो भी सिंगल रो वाले, वो भी विथ Variable, ठीक है, वो भी विथ Variable आज हम पढ़ेंगे। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है, सर्कल पढ़ा, स्क्वायर पढ़ा, रेक्टेंगल पढ़ा, ट्रायंगल पढ़ा, सिंगल रो पढ़ा, डबल रो पढ़ा, ठीक है। इस पे भी जितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने कंप्लीट कर लिए। Inside, outside, inside plus outside, इस पे भी वही, इस पे भी वही, इस पे भी वही। फिर north south, north plus south, ठीक है। और इस पे क्या रहता है, नॉर्थ प्लस साउथ का मिक्सचर रहता है, ठीक है। एक नॉर्थ देखता है, एक साउथ देखता है, ठीक है। ये सारे सेशन हमने कंप्लीट कर लिए। इसके बाद हमने एक सीरीज चालू की जो कि क्या थी हमारी विथ Variable, ठीक है, वो जो कि क्या थी हमारी विथ Variable, जिसमें सबसे पहले हमने सर्कल पढ़ा, ठीक है, जिसमें सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, सर्कल पढ़ा, उसके बाद स्क्वायर पढ़ा, ठीक है, उसके बाद रेक्टेंगल पढ़ा, ट्रायंगल पढ़ा, सिंग आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, सिंगल रो, ठीक है। विथ Variable में भी हमने पहले सर्कल, फिर स्क्वायर, फिर रेक्टेंगल, फिर ट्रायंगल। अब किसकी बारी है आज, सिंगल रो की। उसके बाद कल का सिर्फ एक सेशन रहेगा डबल रो का, उसके बाद हमारा पूरा seating arrangement A to Z complete हो चुका होगा, ठीक है। तो चलिए आज बिना किसी देरी के हम अपना linear seating arrangement single row वाला, वो भी विथ Variable आज हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये रहा आप क्वेश्चन आप लोगों के सामने हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, आप ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं वो क्या है, आधा क्वेश्चन है, मतलब एक स्लाइड पे ये लिखा हुआ है, इसके बाद हम दूसरी स्लाइड और लेके आएंगे जिस पे इसके आगे की इन्फॉर्मेशन लिखी हुई रहेगी, ठीक है। यहाँ पे प्लेस कम थी इसलिए हमने क्या किया, इसे दो पार्ट में बांट लिया, ठीक है। ये पहली स्लाइड आप देख रहे हैं, इसके बाद हम इसके आगे का क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। क्या लिखा हुआ है, एट फ्रेंड्स, आठ दोस्त हैं, कौन कौन से हैं, B C D E G H N O, ठीक है। Are sitting in a row, ये कहाँ बैठे हुए हैं, एक रो में, ठीक है। वो भी कहाँ देख रहे हैं, नॉर्थ की तरफ। अब मैंने आप लोगों को पहली linear arrangement की पहली वीडियो में मैंने आप लोगों को सिखाया था, नॉर्थ देखते हैं तो फेस कैसा रहता है, लेफ्ट टू राइट, ठीक है। नॉर्थ फेस है तो कैसे बैठेंगे, लेफ्ट टू राइट। साउथ रहता है तो कैसे देखते हैं ये, राइट टू लेफ्ट, ठीक है। अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है Seating Arrangement की और बाकी सारे सब्जेक्ट की, तो बाकी सारे चैप्टर्स की, तो प्लीज़ उससे जाकर आप देख लेना, ठीक है, ताकि आप लोगों को भी समझने में आसानी हो और बेहतर समझ आए, क्योंकि एक एक स्टेप करके ही हम क्या कर रहे हैं, ऊपर बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप डायरेक्ट ये समझेंगे तो आप लोगों को ये समझ नहीं आएगा, इसके लिए आप लोगों को पहले यहाँ जाना पड़ेगा, फिर यहाँ जाना पड़ेगा, फिर यहाँ जाना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए आप पुराने वीडियो को देख लें, ठीक है। तो चलिए अब इसको पढ़ते हैं हम, क्या लिखा हुआ है, all of them work in different banks, ठीक है। ये लेफ्ट टू राइट हमने लिख लिया और ये सभी क्या है, अलग अलग बैंक्स में क्या करते हैं, काम करते हैं। कौन कौन से बैंक से भी है, आईसीआईसी है, एचडीएफसी है, आईडीबीआई है, एसबीआई है, बीओआई है, बैंक ऑफ इंडिया, ओबीसी है, Oriental Bank of Commerce, BOB है, Bank of Baroda and City Bank. ये आठ बैंक हैं और ये आठ व्यक्ति हैं, but not necessarily in the same order, पर ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही हो, ठीक है, इसी क्रम में उनको दिया जाए बैंक, ठीक है, ऐसा नहीं है। अब पढ़ते हैं हम आगे क्या लिखा हुआ है, H is fourth left of the person who works in IDBI. अब मैंने आप लोगों को अपने Seating Arrangement की पहली क्लास में क्या समझाया था, जब भी हम क्वेश्चन पढ़ेंगे हम इन्फॉर्मेशन बाजू पे लिखते जाएंगे ताकि हमें बार बार क्वेश्चन की तरफ जाना ना पड़े, जिससे हमें क्या रहता है, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होती है, ठीक है। हम एक बार नोट कर लेंगे, उसके बाद हम यहीं से देखते जाएंगे, हमें क्वेश्चन से मतलब नहीं रहेगा, ठीक है। तो हम नोट कर लेते हैं जल्दी जल्दी, क्या बोल रहा है, H is fourth left of the person. H क्या है, फोर्थ लेफ्ट पे है। किसके फोर्थ लेफ्ट पे है भाई, उस बंदे के फोर्थ लेफ्ट पे है। एच क्या है, उस बंदे के फोर्थ लेफ्ट पे है, जो बंदा क्या है, आईडीबीआई से है, ठीक है। जो बंदा क्या है, आईडीबीआई से, मतलब आईडीबीआई के ही फोर्थ लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, एच आ जाएगा, ठीक है। तो हम इसे नोट कर लेते हैं कि आईडीबीआई के फोर्थ लेफ्ट पे कौन बैठा हुआ है, एच बैठा हुआ है, ठीक है। एच क्या है, फोर्थ लेफ्ट पे है किसके, आईडीबीआई के, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, और क्या बोल रहा है, इतना हो गया, अब क्या बोल रहा है आगे, N sits between O and C, ठीक है। एन कहाँ बैठा हुआ है, ओ और सी के बीच में। ओ यहाँ जाएगा तो सी यहाँ आ जाएगा, तो हम क्या लिख लेते हैं, डायरेक्ट एन, इधर सी इधर ओ, फिर जैसा भी आएगा हम क्या करेंगे, अपना जमा लेंगे वैसे ही, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, B who works in HDFC, sorry एक इन्फॉर्मेशन छूट गई, N sits between O and C ये हो गया, but does not work in IDBI. अब किसके लिए यूज़ हो रहा है, तो ये भी मैंने आप लोगों को सिखा रखा है कि बट एंड ऐसा कुछ दिया रहता है तो ये सबसे पहले वाले के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे एन है सबसे पहले तो एन के लिए यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, एन क्या है, नहीं है कहाँ, आईडीबीआई में, ठीक है। एन आईडीबीआई में काम नहीं करता है। अब क्या बोल रहा है आगे, B who works in HDFC, ठीक है। बी कहाँ काम करता है मुझे पता चला, एचडीएफसी में बी काम करता है, ठीक है। Seat second to the left of C, ठीक है। बी कहाँ बैठा हुआ है, सेकेंड लेफ्ट पे है सी के, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, who works in OBC. अब हु किसके लिए यूज़ हो गया, सी लिखा हुआ है हु के पहले, तो हु किसके लिए यूज़ हो गया, सी के लिए, ठीक है। तो हम लिख लेंगे सी कहाँ काम करता है, ओबीसी में, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स में, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने अपनी पहली स्लाइड से नोट कर ली। अब चलते हैं हम अपनी दूसरी स्लाइड की तरफ, ठीक है। दूसरी स्लाइड ये रही, क्या लिखा हुआ है इस पे, पढ़ते हैं, ठीक है। B does not sit on the extreme ends of the row. B क्या है, किनारों पर नहीं बैठा हुआ है, मतलब बी कहाँ पे नहीं आएगा, कॉर्नर पे। हमने लिख लिया बी नहीं है कॉर्नर पे, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है आगे, the persons who work in Bank of India, मतलब जो क्या है बैंक ऑफ इंडिया में काम करता है, ठीक है। The person who works in Bank of India seat से ऑन द इमीडिएटली लेफ्ट, वो इमीडिएटली लेफ्ट है, किसके इमीडिएटली लेफ्ट पे है, the immediately left of the one who works in S B I. S B I के जस्ट लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, बैंक ऑफ इंडिया। ये है भी हमने क्या किया, नोट कर लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, इतनी इन्फॉर्मेशन नोट हो गई। अब क्या बोल रहा है आगे, यहाँ तक का हो गया। E works in Citi Bank. अब मुझे पता चला ई कहाँ काम करता है भैया, ई करता है सिटी बैंक में काम करता है, ठीक है। And is not neighbour of B. E किसका पड़ोसी नहीं आएगा, ई नेबर नहीं है बी का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, the person who works in Bank of Baroda, Bank of Baroda वाला जो बंदा है वो क्या बोल रहा है, इज़ नॉट नेबर ऑफ, वो नेबर नहीं है, किसका नेबर नहीं है भैया, the one who works in OBC, जो क्या है ओबीसी में काम करता है। ओबीसी और बैंक ऑफ बड़ौदा एक दूसरे के पास नहीं बैठे हैं, ये पड़ोसी नहीं है, ठीक है। और क्या बोला, D does not work in BOB, D कहाँ काम नहीं करता है, बैंक ऑफ बड़ौदा में, ठीक है। G sits on one end of the row, मतलब जी क्या है एक किनारे पर बैठा हुआ है, मतलब जी कहाँ पे है, कॉर्नर पे, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने नोट कर ली। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखो, आईडीबीआई के फोर्थ लेफ्ट पे एच है, ठीक है। उसके बाद कुछ एच से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है नहीं, आईडीबीआई से तो एन आईडीबीआई से नहीं है, बस इसके आगे कुछ कुछ बोला है क्या, नहीं। तो हम इससे बना सकते हैं क्या, क्वेश्चन चालू कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हमें नहीं पता। तो मैं यहाँ पे क्या देख सकती हूँ, मुझे ऐसा कौन सा यहाँ पे व्यक्ति या बैंक दिख रहा है जो बार बार आया है। देखो एक दिख रहा है, सबसे पहले हमें लेफ्ट राइट पता होना चाहिए, तो एच फोर्थ लेफ्ट आईडी इससे नहीं कर सकते हम, बी सेकंड लेफ्ट सी इससे कर सकते हैं, ठीक है। सी के सेकंड लेफ्ट पे बी बैठा है, सी ओ बी सी से है और बी कहाँ से है, एच डी एफ सी से है, ठीक है। सी के सेकंड लेफ्ट पे बी है, चलो इससे हम बना सकते हैं देखो, और बी कॉर्नर पे भी नहीं है, सी एन ओ है, मतलब बी सी से मुझे बहुत सारा कुछ दिख रहा है, मतलब मैं इसे ट्राई कर सकती हूँ, ठीक है। सी के सेकंड लेफ्ट पे मैंने लिख लिया एक दो बी, ठीक है। सी कहाँ से है, ओ बी सी से है, ठीक है। बी कहाँ से है, एच डी एफ सी से है, ठीक है। बी कॉर्नर पे नहीं है, मतलब एक बंदा तो डेफिनेटली इधर आएगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है, C N O, C N इधर आएगा, ओ इधर आएगा क्या, नहीं, यहाँ पे तो बी बैठा हुआ है, तो सी एन ओ, ठीक है। छः सीट मेरी क्या हो गई, इससे कंफर्म हो चुकी है, ठीक है। छः सीट क्या हो चुकी है मेरी, इससे कंफर्म हो चुकी है।
अब देखो इतना इन्फॉर्मेशन मैंने यूज़ कर लिया, अब क्या करूँ मैं, इतना हो गया। अब देखो बी सी एन ओ से रिलेटेड और कोई information N I D B I से नहीं है, N I D B I से नहीं है और आई डी बी आई की फोर्थ लेफ्ट पे एच है। देखो अब मैं कैसे बनाऊंगी, जो इन्फॉर्मेशन यूज़ हो चुकी है उसे हम क्या करते हैं अभी हटा देते हैं एक बार, ठीक है, ताकि हमें यहाँ पे समझने के लिए थोड़ी सी जगह और मिल जाए, ठीक है। ये हो गया। अब मैं क्या करती हूँ, इसे लिख लेती हूँ H fourth left I D B I, ठीक है, ये भी यूज़ हो गया। और क्या लिख लेते हैं, ई सिटी बैंक से है, ठीक है, ये भी नीचे हमने लिख लिया। अब मैं यहाँ पे कुछ बना सकती हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ट्राई करके देखती हूँ। देखो इसे मैं लिख लेती हूँ, ई क्या है, नेबर नहीं है बी का, ठीक है। ये अब देखो, अब यहाँ पे मैं एक बना लेती हूँ, यहाँ पे एक और डायग्राम, ठीक है। लेफ्ट आ गया, राइट आ गया, बी यहाँ पे कोई एक, यहाँ पे कोई एक, C O B C H D F C, ठीक है, एन ओ, ठीक है, ये पता है मुझे। अब देखो अभी क्या करेंगे हम, आई डी एफ सी के फोर्थ लेफ्ट पे कौन आना है, एच आना है। अगर मैं आई डी एफ सी यहाँ पे लूँ, ठीक है, तो एक दो तीन चार, ये तो आठ सीट से ज़्यादा हो गई, ठीक है। यहाँ पे छः सीट तो ऑलरेडी है, तो ये छः चार दस सीट आ जाएंगी। तो आई डी बी आई यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, कहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ पे नहीं आएगा। अब आई डी बी आई को अगर मैं यहाँ पे ले लूँ, आई डी बी आई, ठीक है, तो एक दो तीन चार, चौथे लेफ्ट पे मतलब आठ सीट बन रही, मतलब आई डी बी आई यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। तो हम एक बार आई डी बी आई को कहाँ फिक्स कर लेते हैं, आई डी बी आई को यहाँ फिक्स कर लिया मैंने, ठीक है। फिर I D B I N है क्या, नहीं, सी की जगह पे तो ओ बी सी है, एन आएगा क्या, नहीं, ओ है। उसके बाद ओ के बाद पे एक मैं ले सकती हूँ क्या, बिल्कुल यहाँ पे ले सकती हूँ मैं, ठीक है। ये ओ के बाजू पे मैंने ले लिया आई डी बी आई, ठीक है, ये ओ के बाजू पे मैंने आई डी बी आई ले लिया। अब एक दो तीन चार एच आ सकता है, ठीक है। इतना क्या हो गया, हमने इतना यूज़ कर लिया, ठीक है। अब देखो नीचे वाले पे कितनी सीट आ गई मेरी, आई डी बी आई के एक, एक दो तीन चार, ये एच बैठ गया, ठीक है, फोर्थ लेफ्ट पे एच बैठ गया। नीचे वाले में कितनी सीट हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नीचे वाले में कितनी आठ सीट फिक्स हो गई। ऊपर वाले में कितनी सीट हुई, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ऊपर वाले में सात है और हमें इसके आगे नहीं पता। देखो अब एक इन्फॉर्मेशन क्या दिख रही है मुझे, एच के फोर्थ लेफ्ट पे आईडी आ गया, इसे मैं हटा देती हूँ, ठीक है, इसे मैं हटा देती हूँ। अब क्या देखो जी क्या है, कॉर्नर पे है, जी यहाँ पे कॉर्नर पे आएगा क्या, एच और ओ बैठे हुए हैं और आठ सीट कंप्लीट है, मतलब जी यहाँ पे नहीं आ सकता, मतलब ये वाला क्या हो गया डायग्राम हमारा गलत आ गया, ये डायग्राम क्या आ गया हमारा गलत आ गया, ठीक है, मतलब ऐसा डायग्राम नहीं बनेगा, ठीक है। अब देखते हैं हम ऊपर जी कॉर्नर पे, पर अभी क्या है देखो सात सीट है मेरे पास, आठवीं या तो इधर आएगी या तो इधर आएगी, तो फिर से हम क्या करते हैं एक बना लेते हैं ऐसे ही, ठीक है। फिर से हम क्या करते हैं एक ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं, ये आया बी, ये एच, ये सी, ये एन, ये ओ और ये आई डी बी आई का, और ये एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ठीक है। आठ सीट मैंने बना ली, सात फिक्स थी, एक बार इस तरफ ले ली, एक बार इस तरफ ले ली मैं, ठीक है। ऊपर वाले डायग्राम पे मैंने लेफ्ट साइड पे ले लिया एक सीट और नीचे वाले पे मैंने राइट साइड पे ले लिया एक सीट, ठीक है। ई नेबर नहीं है बी का, इसे हम नीचे पे लिख लेते हैं। ये क्या आ गया, ई क्या है, नेबर नहीं है बी का, ठीक है। इतना हम लोगों ने लिख लिया। अभी क्या रहेगा, देखो लेफ़्ट टू राइट है ये, लेफ़्ट टू राइट है ये। अब कौन सी इन्फॉर्मेशन मैं यूज़ कर सकती हूँ, अब ई देखो, ई सिटी बैंक से है, ई नेबर नहीं है बैंक किसका, बी का। ये वाली इन्फॉर्मेशन दिख रही है मुझे, ई सिटी बैंक से है और ई नेबर नहीं है बी का, ठीक है। देखो ये एच डी एफ सी से है, ये ओ बी सी से है और यहाँ पे आई डी बी आई आना है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, ई सिटी बैंक से और नेबर नहीं बी का, मतलब यहाँ पे ई आना नहीं, यहाँ पे ई आना नहीं, ई यहीं पे आएगा वो भी सिटी बैंक से, ठीक है। ई यहाँ पे आना नहीं, ई यहाँ पे आना नहीं, ई यहीं पे आएगा वो भी सिटी बैंक से, ठीक है। ये मैं हटा देती हूँ दो प्लेस, ठीक है। ये इतना फिक्स हो गया, ये वाला यूज़ हो चुका है हमारा, ठीक है। अब कौन सी इन्फॉर्मेशन यूज़ करूँगी मैं, इतनी इन्फॉर्मेशन यूज़ हो चुकी है, अब कौन सी करूँगी, देखो जी कॉर्नर पे है, मतलब जी डेफिनेटली यहाँ पे आएगा, जी डेफिनेटली यहाँ पे आएगा, ये वाली इन्फॉर्मेशन भी हमारी यूज़ हो गई, ठीक है। अब देखो N I D B I से नहीं है, वो तो ऑलरेडी नहीं आया हमारा N I D B I से, ठीक है। अब क्या बचा, देखो एस बी आई के लेफ़्ट पे कौन है, बैंक ऑफ इंडिया। अब एस बी आई और बैंक ऑफ इंडिया मतलब एक साथ ही होंगे, तो यहाँ पे दो ऐसे बैंक के लिए कौन सी जगह बची, देखो ऊपर वाले पे एन ओ, नीचे वाले पे भी एन ओ, बाकी कोई दो प्लेस खाली दिख रहा है क्या बैंक के लिए एक साथ, नहीं। तो हम क्या करेंगे, एस बी आई यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। एस बी आई कहाँ पे ले लेंगे, यहाँ पे ले लेंगे। एस बी आई के जस्ट लेफ्ट पे कौन आ गया, बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे एस बी आई के जस्ट लेफ्ट पे कौन आ गया, बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। ये क्या किया हमने, लिख लिया, इतना फिक्स हो गया। अब क्या हुआ, देखो ये फिक्स हो गया हमारा, ये भी इंफॉर्मेशन यूज़ हो गई। बैंक ऑफ बड़ौदा नेबर नहीं है ओबीसी का, मतलब बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पे आना नहीं, तो बैंक ऑफ बड़ौदा कहाँ पे आ गया, यहाँ पे, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा नेबर नहीं ओबीसी का, यहाँ पे आना नहीं, तो बैंक ऑफ बड़ौदा कहाँ पे आ गया, यहाँ पे, ठीक है। ये भी हमारा यूज़ हो गया। अब बोल रहा है देखो अब बंदा कौन सा बचा हुआ है, सिर्फ डी, मतलब डी यहाँ पे आ गया, डी यहाँ पे आ गया, और डी बैंक ऑफ बड़ौदा से नहीं है, और ऊपर वाले में तो डी कहाँ से आ गया है, बैंक ऑफ बड़ौदा से, मतलब ये वाला डायग्राम क्या हो गया मेरा गलत, नीचे वाला डायग्राम क्या हो गया बिल्कुल सही, ठीक है। ये नीचे वाला डायग्राम जो है सारी इन्फॉर्मेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है, थोड़ा हाई लेवल का था, पहली बात, ठीक है, ये हाई लेवल का था। आप लोगों को जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, मैं समझा रही हूँ इसलिए मुझे वक्त लग रहा है, पर जब भी हम बनाएंगे ये डेफिनेटली जल्दी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मुझे प्लेस कम मिल रही थी इसलिए मुझे क्या रहा, बार बार मिटाने में टाइम चला गया, ठीक है, इसे मिटाने में टाइम चला गया, फिर ड्रॉ करने में टाइम चला गया। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट जब हमारे पास रहेगी हम क्या करेंगे, एक डायग्राम बनाया, यहाँ पे इन्फॉर्मेशन लिखी, बाजू पे फटाक से एक और बना लेंगे, उसे मिटाने करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिससे कि हमारा टाइम बहुत सेव हो जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन दिखने में बड़ा था पर था बिल्कुल आसान, ठीक है। एक दो पॉसिबिलिटी बनी, उसे लेके हमने क्या किया, इसे सॉल्व कर लिया। बैंक कौन सा बचा है, एक बैंक जो बचा होगा वो कहाँ आ जाएगा, इस एच के पास आ जाएगा, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, H D F C, O B C, एक तो आई सी आई सी बैंक था, हाँ आई सी आई सी बैंक था, वो कहाँ पे आ गया, एच की जगह पे, ठीक है। तो ये डायग्राम हमारा फिक्स हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं कि कितनी ईजिली हमने इसे सॉल्व कर लिया, ठीक है। मैं मानती हूँ कि थोड़ा सा था, क्या था ये हाई लेवल का था, बट हाई लेवल भी पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि प्री में तो बिल्कुल ईजी टू मॉडरेट आता है, बट मेंस में क्या रहेगा, हाई लेवल, और सिलेक्शन लेने के लिए मेंस निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए ये था हमारा डायग्राम आज का, हमने सॉल्व कर लिया single row with variable. कल हम क्या करेंगे, डबल रो विथ वेरिएबल पढ़ेंगे, ठीक है। कल भी हम एक क्वेश्चन उसका सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा Seating Arrangement का पूरा क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो भी मुझे कमेंट करें, अगर नहीं आया है तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। और सेशन पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.